सुनाक्षी सिन्हा की आक्षिन ड्राम फिल्म अकीरा फाइनली आज रिलीज हो चुकी है जिसे क्रिटिक्स और इंडस्री के लोगों से काफी अच्छा रिस्पॉंस मिला है तो अब देखते हैं कि ओडियंस को ये फिल्म कितनी पसंद आई और फिल्म के लिए उनका क्या कहना है फिल्म ठीक है अलब एंटेटेन्मेंट के आधार पर ठीक है एक्टिंग अच्छी के सुनाक्षी ने अनुरा कश्यप का डेबियो अच्छा गाम किया उनों नफरत होती है फिल्म बहुत टाइम के बात अनुरा कश्यप को फ्रेम मतल श्कीन में देखके ये लगा कि सुनाक्षी सिना से जितने वी एक्सपरेशन थी सब कुस पूरी हुआ और बहुत अच्छी मुवी थी पैरी मुवी थी अनुरा कश्यप की एक्टिंग बहुत अच्छी लगी और खेर अच्छी लगे वो फिल्म बहुत ही मज़े थार थी एंटर्टेंमेंट थी यूशली गया होता है कि जब हम लोग कोई अल्रेडी एक डिरेक्टर की अच्छी वहां की इमेक थी और यह आई फिर एर मुर्कदस ने हॉलिडर बन आई उसमें भी एक्षन था पर एक स्टोरी थी पर यह जो फिल्म लेकर आया है उसमें एक्षन के साथ-साथ जो प्लॉटिंग थी नई एक्सपेक्टेशन थी के एक गर्ल के ऊपर स्टोरी थी वह बहुत यूनीक थी तो फिल्म को देखने के बाद कहीं मुझे ऐसा ने लगा कि मैं बोरो रहा हूं एक स्टोरी सम्झाने का तरीका स्टोरी टेलिंग का डिरेक्टर बहुत इंपोर्टन था जो बहुत अच्छा था सिन्मेटोग्राफी बहुत ही अच्छी थी जो लोके देखने के बाद मैं सोनाक्षी का भी फैन हो गया है तो यह देखकर तो लगता है कि फिल्म की ओडिंस को फिल्म में सोनाक्षी का नया आक्शन अवतार काफी पसंद आया है और सभी ने अनुराक कश्रब के विलन अवतार की भी काफी तारीफ की है तो अब देखते हैं कि प्रदेशक एर मुर्गडोस दुआरा निर्देशित फिल्म में सुनाक्षी अकीरा शर्मा नाम की लड़की के किरदार में नजर आ रही है जो जोधपूर से मुंबई में कॉलेज में पढ़ाई करने के लिए आती है